आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
प्रश्न में हमें बताया गया है कि L लंबाई के एक समान रस्से का या रस्सी का द्रव्यमान m है। इसका दो तिहाई भाग घर्षण रहित मेज पर रखा हुआ है और शेष भाग जो बचा हुआ है वो टेबल से या मेज के नीचे की ओर लटका हुआ है। जब रस्सा मेज से पूरी तरह अलग हो जाता है उस समय उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी, इसकी गणना हमें इस प्रश्न में करनी है। अब हम देखते हैं कि यहाँ पर मेज, यहाँ पर मेज हमने लिया। मेज पर कहा गया है कि रस्सी का कुछ भाग कुछ भाग अर्थात दो तिहाई भाग घर्षण रहित मेज पर रखा हुआ है। मेज पर रखा हुआ है, उसकी संरचना हम कुछ कुछ इस प्रकार बनाते हैं कि यह रस्सी है, रस्सी की संरचना जिसका कुछ दो तिहाई भाग मेज पर रखा हुआ है और शेष भाग यहाँ पर बाहर की ओर लटका हुआ है। इसके भाग को गणना हम प्रश्न से बताते हैं कितनी दूरी है यहाँ से यहाँ तक, अर्थात जो हिस्सा मेज पर रखा हुआ है उसकी दूरी दो एल अनुपात तीन है। और हम यहाँ पर बात करें जो हिस्सा मेज से बाहर रखा हुआ है या मेज से अलग रखा हुआ है उसका मान है एल अनुपात तीन भाग। अब हम यहाँ पर प्रश्न में जो कहा गया है कि घर्षण रहित मेज है, शेष लटका हुआ भाग, और यदि धीरे धीरे क्या होता है कि इसके बल के कारण या इसके भार के कारण धीरे धीरे यह रस्सी नीचे आने लगती है, नीचे आने लगती है, उस समय हमें उसकी गतिज ऊर्जा का मान ज्ञात करना है। सबसे पहले तो हमने इसके लिए क्या किया, यहाँ पर स्थितिज ऊर्जा की बात करते हैं, क्योंकि हम गतिज ऊर्जा की तुलना स्थितिज ऊर्जा में ऊर्जा संरक्षण के नियम से करते हैं। सबसे पहले भी यहाँ हम स्थितिज ऊर्जा की बात करेंगे, स्थितिज ऊर्जा। अब स्थितिज ऊर्जा की गणना करने के लिए हमने क्या किया, हमने जो मेज से अलग हिस्सा रस्सी का था वहां से हमने नीचे की ओर, अर्थात मेज की सतह से नीचे की ओर x दूरी पर एक छोटा सा अल्पांश यहाँ पर हमने ले लिया। इस छोटे से अल्पांश रस्सी को हम उसकी लंबाई को डेल एक्स से प्रस्तुत करते हैं, इतना हमने ले लिया। अब चूंकि हम जानते हैं उसका द्रव्यमान यदि हमें निकालना है, यह अल्पांश हिस्सा है, इस अल्पांश हिस्से के द्वारा ही हम उसकी स्थितिज ऊर्जा की तुलना पूरे रस्सी के लिए करने वाले हैं। जहां वो अल्पांश है, अल्पांश के लिए अब हम देखिए लंबाई के अनुसार, चूंकि पूरी लंबाई L के लिए द्रव्यमान m है, तब हम छोटे से हिस्से dx के लिए उसकी, उसके द्रव्यमान को dm से प्रस्तुत करेंगे। तुलना यदि हम करते हैं L अनुपात dx बराबर m अनुपात dm, तो हमें उस छोटे से हिस्से का द्रव्यमान dm के रूप में कितना मिलता है, m अनुपात L dx, इतना हमें प्राप्त हुआ छोटे से हिस्से का द्रव्यमान। अब छोटे से हिस्से के द्रव्यमान से हम स्थितिज ऊर्जा की तुलना करने वाले हैं, उसे हम किस प्रकार करेंगे, हम उसके लिए एक छोटी सी अवधारणा ले लेते हैं। कैसा कि मेज की सतह पर हम एक कार्य करते हैं कि स्थितिज ऊर्जा का मान हमने शून्य ले रखा है। जैसे ही हम इसके ऊपर जाएंगे तब ऊपर की स्थिति पर किसी ऊंचाई पर स्थितिज ऊर्जा का मान धनात्मक रहेगा। इसी तरह यदि हम नीचे जाते हैं तब स्थितिज ऊर्जा का मान ऋणात्मक रहने वाला है, यह हमने ले लिया।
अब हमें उस छोटे से हिस्से का द्रव्यमान पता है, छोटे से हिस्से की लंबाई पता है। अब उसके लिए स्थितिज ऊर्जा क्या होगी? स्थितिज ऊर्जा यदि हम उस छोटे से dx अल्पांश के लिए देखें, अल्पांश, उसका मान होगा स्थितिज ऊर्जा को u से हम प्रस्तुत करते हैं, उसका मान होगा ऋणात्मक रूप से चूंकि नीचे की तरफ है, m, m के लिए हम dm लेते हैं, g और h के लिए यहाँ पर वह जो जो दूरी मेज से नीचे की तरफ x दूरी पर है, इतना हमें स्थितिज ऊर्जा का मान मिल गया। अब हम इसी लंबाई को या इसी स्थितिज ऊर्जा के मान को पूरी लंबाई L अनुपात तीन के लिए लेंगे। इसे किस प्रकार लिया जा सकता है? तब L अनुपात तीन लंबाई के रस्सी के लिए उसकी स्थितिज ऊर्जा को किससे व्यक्त करेंगे? उसे हम व्यक्त करते हैं u1 से। इसका मान कितना रहने वाला है? इसका मान चूंकि लंबाई कहाँ से है, x बराबर शून्य से x बराबर उसकी दूरी कितनी, L अनुपात तीन तक। इसे ही हम वहां तक करेंगे, शून्य से L अनुपात तीन तक। मान हमें मिला कितना, ऋण डी एम जी एक्स, यह हुआ। अब इसी पे मान को कैसे रखें, u1 बराबर हम रखते हैं तो शून्य से L अनुपात तीन, यहाँ पर ऋणात्मक मान dm का मान हम रखते हैं m अनुपात L d x g into x, ये हमने रख दिया। अब हमने स्थितिज ऊर्जा u1 से ऋण m g अनुपात L को बाहर ले लिया। यहाँ पर हमारे पास शून्य से L अनुपात तीन के लिए मान है x गुणा डी एक्स। इसे हल करते हैं तो हमें u1 का मान कितना मिलता है, ऋण m g अनुपात L। यहाँ पर इसे हल करते हैं तो इसका x वर्ग अनुपात दो के रूप में आएगा मान L अनुपात तीन और यहाँ पर शून्य। और आगे हल करें तो u1 का मान हमें कितना मिलता है, ऋण m g अनुपात L, और यहाँ पर इसका मान L वर्ग अनुपात नौ गुणा दो। इस प्रकार हमें इसका मान कितना मिला, u1 का मान ऋण एम जी एल अनुपात अठारह। यह हमें स्थितिज ऊर्जा का स्थितिज ऊर्जा का मान मिला किसके लिए, लंबाई L अनुपात तीन के लिए। अब यह तो स्थितिज ऊर्जा की बात हुई पहली स्थिति के लिए, अर्थात हम उसे कहेंगे आरंभिक स्थिति। आरंभिक स्थिति जब केवल L अनुपात तीन भाग नीचे पर था मेज से, आरंभिक स्थिति के लिए। अब जब यह कहा गया है कि यदि धीरे धीरे वह रस्सी, प्रश्नानुसार रस्सा पूरी तरह से अलग हो जाता है मेज से, तो पूरे पूरे हिस्से के लिए हम गतिज ऊर्जा को किससे लिखेंगे, पूरी लंबाई के लिए। पूरी लंबाई, लंबाई कितनी, L के लिए। L के लिए स्थितिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, इसे U2 से हम व्यक्त करते हैं। इसका मान भी क्या होगा? इसका मान भी समाकलन से शून्य से लंबाई पूरी L तक रहने वाली है, जिसका मान ऋण हम सीधे लिख देते हैं m अनुपात L जी x गुणा dx। यहाँ पर पुनः वही चीजें होंगी, ऋण m g अनुपात L को हमने बाहर लिया, समाकलन करना है शून्य से L तक की दूरी पर x गुणा dx का। फिर से लिखें हम इसे ऋण m g अनुपात L और यहाँ पर मान होगा x वर्ग अनुपात दो, कहाँ से L और शून्य तक। अब यहाँ से u2 बराबर मान हमारे पास आने वाला है ऋण m g L वर्ग अनुपात दो एल। हल करते हैं तो u2 का मान अंतिम रूप से हमें हमारे पास ऋण m g L अनुपात दो हमें प्राप्त होता है। अर्थात स्थितिज ऊर्जा हमें अब क्या, अब कब प्राप्त हुई? स्थितिज ऊर्जा जब रस्सा पूरी तरह वहां से नीचे चला जाता है। अब यहीं पर देखें तो हमें स्थितिज ऊर्जा में क्या परिवर्तन मिला। स्थितिज ऊर्जा परिवर्तन जिसे हम लिखे डेल यू से प्रस्तुत करें, उसका मान होगा u1 ऋण u2। इसके मान को देखते हैं, u1 का मान हमें है m l g अनुपात 18 और यहाँ पर ऋण के रूप में इसका मान है m g l अनुपात दो। डेल यू अर्थात स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन, स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन अंतिम रूप से हमारे पास इसको हल करने के पश्चात चार अनुपात नौ एम जी एल के बराबर प्राप्त होता है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि स्थितिज ऊर्जा में पहले की अपेक्षा दूसरी स्थिति पर कमी आई है, परिवर्तन यह है कमी। यहाँ पर स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत से। ऊर्जा संरक्षण क्या कहता है? ऊर्जा संरक्षण यह कहता है कि यदि किसी स्थान पर स्थितिज ऊर्जा में कमी हुई है, स्थितिज ऊर्जा में कमी हुई है, तब वहां पर उसकी गतिज ऊर्जा में वृद्धि होगी। गतिज ऊर्जा वृद्धि। अब यहाँ पर हमें कमी कितना मिला? कमी हमें मिला है इसके अनुसार चार अनुपात नौ एम जी एल। तो वह क्या बताता है? गतिज ऊर्जा में के ई से हम प्रस्तुत करते हैं, वृद्धि को बताता है। इस प्रकार हमने यह निकाल लिया कि गतिज ऊर्जा में वृद्धि कितनी होगी। अब चूंकि हम जानते हैं कि पहली स्थिति पर जब गतिज ऊर्जा का मान शून्य था, क्योंकि वह शून्य वेग पर था पहली स्थिति पर, तो गतिज ऊर्जा पहली स्थिति पर इसे हम के ई एक से प्रस्तुत करते हैं, उसका मान शून्य था। और दूसरी स्थिति पर गतिज ऊर्जा का मान परिवर्तन के अनुसार गतिज ऊर्जा इसे हम के ई टू से प्रस्तुत करें, इसका मान मिलता है चार अनुपात नौ एम जी एल। इसको हमने कैसे निकाला था? इसे गतिज ऊर्जा में जो वृद्धि हुई थी उसे हमने के टू ऋण के वन से निकाला था। के वन का मान क्यों क्यों शून्य है? क्योंकि यहाँ पर गतिज वहाँ वेग का मान या उसकी स्थिति प्रारंभिक रूप से विराम पर थी। यहाँ पर u का मान शून्य था, वेग का मान शून्य था, इसलिए तो गतिज ऊर्जा में वृद्धि। तो हमें अब जब रस्सी वहां से टूट जाती है तो गतिज ऊर्जा का मान इस प्रकार हमें कितना मिलता है? चार अनुपात नौ एम जी एल। यही प्रश्न में पूछा गया था। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET, I I T, JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।